Hello dosto, मैं किशन शर्मा स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल GK Notebook में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Physics के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन को देखेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप लोग पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टेस्ट है आपके लिए, और अगर दोस्तों आप Physics में फुल मार्क्स लाना चाहते हैं तो ये टेस्ट आपको ज़रूर लगाना चाहिए, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने इस टेस्ट में इंक्लूड किए हैं। तो एग्ज़ाम में आपको काफ़ी क्वेश्चन इस टेस्ट से देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं सभी क्लासेस की वीडियोस अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आइए दोस्तों, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, वायुमंडल की आर्द्रता को मापने वाला यंत्र कौन है, यानी कि ह्यूमिडिटी को कौन नापता है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों option number B, hygrometer. Hygrometer जो दोस्तों ये आप लोग का वायुमंडल की आर्द्रता को नापने वाला यंत्र है। और दोस्तों जो हाइड्रोमीटर है ये आप लोग का किसके लिए यूज़ होता है, ये आप लोग का घनत्व यानी कि डेंसिटी को मेजर करने के लिए यूज़ किया जाता है हाइड्रोमीटर का। तो इसका राइट आंसर है option number B, hygrometer. Next question दोस्तों, कोई तरंग अपश्रव्य पर कही जाती है जब उसकी आवृत्ति, तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, 20 हर्ट्ज से कम। जो अपश्रव्य ध्वनि होती है दोस्तों ये आप लोग का 20 हर्ट्ज से कम की आवृत्ति की होती है। और दोस्तों जो 20,000 हर्ट्ज से अधिक होती है इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं प्रश्रव्य, प्रश्रव्य, ठीक है, यानी कि अल्ट्रासोनिक। और ये आप लोग का जो 20 से 20,000 के बीच है तो इसको बोलते हैं श्रव्य यानी कि ऑडिबल। तो इसका भी आप लोग ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 20 हर्ट्ज से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, काल्पनिक तथा सीधा। जो उत्तल दर्पण है दोस्तों ये आप लोग का काल्पनिक यानी कि वर्चुअल और इरेक्ट, ये वाला आप लोग का पिक्चर बनाता है उत्तल दर्पण, ठीक है। और दोस्तों जो वास्तविक तथा उल्टा है ये आप लोग का अवतल दर्पण यानी कि कनकेव मिरर बनाता है, तो ये भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक प्रकाश वर्ष बराबर है, यानी कि दोस्तों ये जो प्रकाश वर्ष है ये आप लोग का डिस्टेंस यानी कि दूरी की इकाई है। तो इसका राइट आंसर है option number D, nine point four six into ten to the power fifteen metre, ये आप लोग का एक प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यदि तरंग की लंबाई का मान आधा कर दिया जाए तो ध्वनि का वेग क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आधा हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों जो तरंग की लंबाई यानी कि जो वेव का लेंथ होता है, वेवलेंथ होता है, उसका मान को अगर हम लोग बढ़ाएंगे तो वो जो ध्वनि का वेग है ये भी आप लोग का बढ़ेगा, और कम करेंगे तो, तो ध्वनि का वेग भी कम हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आधा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यदि किसी पिंड के संवेग को 50% बढ़ा दिया जाए तो गतिज ऊर्जा का मान क्या होगा? तो दोस्तों गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम we square. तो यहाँ पे देखिए हम लोग का वेलोसिटी जो है वो स्क्वायर हो जा रहा है। तो मैंने आप लोग को दोस्तों परसेंटेज क्लास में बताया था कि जब भी हम लोग का स्क्वायर वाला कंडीशन हो जाए तो हम लोग एक ट्रिक को लगाते हैं, क्या है, A plus B plus A into बी बाई हंड्रेड। तो यहाँ पे हम लोग का बी क्या है दोस्तों, बी भी हम लोग का फिफ्टी ही रहेगा और ए भी है वो भी हम लोग का फिफ्टी ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि हम लोग का यहाँ पे स्क्वायर हो जा रहा है। तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाएगा, पचास प्लस पचास plus fifty multiply fifty by hundred. तो इसको सॉल्व करें तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हम लोग का आ जाएगा एक सौ पच्चीस परसेंट। और ये क्या हो रहा है दोस्तों, हम लोग का यहाँ पे पॉजिटिव आ रहा है, मैंने आप लोग को बताया दोस्तों परसेंटेज क्लास में, अगर यहाँ पे प्लस आएगा तो इसका मतलब क्या होगा कि ये बढ़ जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 125 परसेंट से बढ़ जाएगा, ठीक है। और वही क्वेश्चन में अगर दोस्तों बोल देता है कि यहाँ पे अगर आप लोग को घटा दिया जा रहा है संवेग को, तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, माइनस माइनस ले लेते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 125 परसेंट बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, फ्यूज के पदार्थ का होना चाहिए, कंडीशन बोल रहा है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, निम्न गलनांक। गलनांक निम्न होने से क्या होगा दोस्तों, अगर कभी भी शॉर्ट सर्किट होगा तो जो निम्न गलनांक के कारण क्या होगा, फ्यूज जो है वो गल जाएगा, तो हम लोग का जो भी इक्विपमेंट है वो खराब नहीं होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, निम्न गलनांक। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर आधारित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, विद्युत चुंबकीय प्रेरण यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, ठीक है। इसका दोस्तों खोज किसने किया था, ये भी आप लोग क्वेश्चन बनता है, तो ये आप लोग का फैराडे ने खोज किया था। तो जो ट्रांसफार्मर है ये इसी पे आधारित रहता है, तो इसका राइट आंसर है option number A. Next question दोस्तों, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन बदलता है? तो ये सब क्वेश्चन दोस्तों आप लोग को बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन किसको किसमें बदलता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सौर सेल। जो सोलर सेल होता है दोस्तों, ये आप लोग का जो प्रकाश ऊर्जा है उसको विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन बदलता है? तो इसका राइट आंसर है option number A, dynamo. Dynamo की जगह दोस्तों आप लोग का जनरेटर भी दिया जा सकता है, दोनों आप लोग का सेम ही होता है। तो ये आप लोग का राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए, डायनामो। और उसी तरह दोस्तों अगर हम लोग को बोले कि विद्युत ऊर्जा को, विद्युत ऊर्जा को जब यांत्रिक ऊर्जा में बदल रहा है तो वो कौन बदलता है? तो ये आप लोग का विद्युत मोटर बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, जब प्रकाश वायु से कांच में जाता है तो तरंगदैर्घ्य में क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, घटता है। जब भी दोस्तों वायु, वायु यानी कि आप लोग क्या है, आप लोग का सघन माध्यम है, सघन, और जो कांच है ये आप लोग क्या है, ये आप लोग का रेयरर यानी कि विरल माध्यम है। तो इसी में क्या होगा दोस्तों, जब प्रकाश है ये वायु से अगर कांच में जाएगा तो उसका वेवलेंथ जो है तरंगदैर्घ्य वो घटने लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से किसका अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बैंगनी। जो वायलेट कलर होता है दोस्तों, इसका अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होता है, और जो लाल कलर है इसका सबसे कम होता है, मिनिमम होता है। तो इसका right answer option number B, बैंगनी। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, परमाणु रिएक्टर आधारित है, ये किस प्रोसेस पे आधारित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नाभिकीय विखंडन। इसको इंग्लिश में बोलते हैं दोस्तों न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है, न्यूक्लियर फ्यूजन। तो ये आप लोग का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नाभिकीय विखंडन। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक कूलम्ब आवेश किसके बराबर होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर है six point two five into ten to the power eighteen electron. एक कूलम्ब चार्ज में आप लोग का इतना इलेक्ट्रॉन होता है, six point two five into ten to the power eighteen electrons.
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक किलो वाट घंटा बराबर होता है, तो इसका राइट आंसर है option number B three point six into ten to the power six joule, ठीक है। इसको सॉल्व करके भी हम लोग देख सकते हैं दोस्तों, एक किलो वाट मतलब क्या हो गया हम लोग का एक हज़ार वाट, ठीक है, और घंटा मतलब हम लोग यहाँ पे क्या लेंगे, सेकेंड में लेंगे, तो ये क्या हो जाएगा छत्तीस सौ सेकेंड। तो इसको जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, three point six into ten to the power six, और ये आप लोग का क्या एनर्जी है, तो ये आप लोग का जूल हो जाएगा इसका यूनिट। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, option number B three point six into ten to the power six joule. Next question दोस्तों, एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य यानी कि इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है? तो इसका right answer option number B sulphuric acid. जो सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि जो H two S O four होता है, ये आप लोग का इलेक्ट्रोलाइट के रूप में यूज़ किया जाता है कार बैटरी में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रकाश के तरंग सिद्धांत यानी कि वेव थ्योरी ऑफ लाइट किसने दिया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हाइगेंस। जो हाइगेंस दोस्तों एक महान साइंटिस्ट है, इन्होंने ही वेव थ्योरी ऑफ लाइट दिया था, तो इसका आप लोग ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, धूप के चश्मे की पावर कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर है option number A zero dioptre. दोस्तों जो सनग्लासेस होती है उसकी कोई भी पावर नहीं होती है, इसीलिए आप लोग का ये जीरो डायोप्टर होगा। और डायोप्टर क्या है दोस्तों, आप लोग का लेंस की क्षमता का मात्रक है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर है जीरो डायोप्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, सूर्य की उष्मा पृथ्वी पर किस माध्यम से पहुंचती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी विकिरण। जो रेडिएशन होता है दोस्तों उसी से सनलाइट जो है वो पृथ्वी पर आता है। तो ये सब भी क्वेश्चन आप लोग का पूछा जाता है, तो इसका right answer option number B. Next question दोस्तों, शुद्ध जल का क्वथनांक यानी कि बॉइलिंग पॉइंट फ़ारेनहाइट में कितना होता है? तो दोस्तों ये आप लोग का कितना होता है, सौ डिग्री सेल्सियस होता है। तो ये आप लोग का फ़ारेनहाइट में पूछ रहा है, तो ये आप लोग कितना होता है, दो सौ बारह डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। यानी कि आप लोग का दो सौ बारह डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर सौ डिग्री सेल्सियस है। तो इसका right answer option number D. Next question दोस्तों, झूला झूलते समय कोई व्यक्ति झूला पर खड़ा हो जाए तो उसका आवर्तकाल यानी कि टाइम पीरियड में क्या चेंजेस आएगा? तो दोस्तों टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है, two pi root under L by G. तो हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि व्यक्ति जो है खड़ा हो गया, यानी कि आप लोग का जो लेंथ है दोस्तों ये हम लोग का कम हो जाएगा, तो इसीलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी घट जाएगा, ठीक है। अगर व्यक्ति दोस्तों खड़ा हो जाएगा तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, उसका जो लेंथ है, वो जो लेंथ है आप लोग का जो रस्सी जो लटके रहता है जैसे झूला, वो आप लोग का कम हो जाएगा, इसीलिए घट जाएगा, ठीक है। इसी रिलेटेड एक क्वेश्चन है यहाँ देखिए, यदि झूले पर एक व्यक्ति के स्थान पर दो व्यक्ति बैठ जाएगा तो आवर्तकाल यानी कि टाइम पीरियड क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हम लोग का मास से कोई मतलब नहीं है, ठीक है, कि उस व्यक्ति का द्रव्यमान कितना है, दो बैठे चार बैठे, तो यहाँ पे हम लोग का अपरिवर्तित रहेगा, ठीक है। तो इसका right answer option number C अपरिवर्तित रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ग्रहों के गति के नियम को किसने प्रतिपादित किया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी केपलर। दोस्तों जो सन है उसके चारों सभी ग्रह जो घूमते रहते हैं, रिवॉल्व करते हैं, तो ये किसने बताया था? तो ये केपलर ने बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी रैखिक संवेग संरक्षण, यानी कि इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम। तो जो जेट इंजन होता है ये आप लोग का इसी प्रिंसिपल पे काम करता है, रैखिक संवेग संरक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वायुमंडल में बादलों के तैरने का क्या कारण है? हम लोग देखते हैं दोस्तों आकाश में जो बादल तैरते रहते हैं तो इसका क्या कारण है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी घनत्व। दोस्तों जो बादल है इसका घनत्व जो है वो कम है, ठीक है, जिसका भी घनत्व कम रहता है वही एक दूसरे के ऊपर तैरता है। जैसे कि हम लोग ग्लास में देखते हैं दोस्तों ग्लास में जैसे कि पानी भरे रहता है तो इसमें जो अगर आइस क्यूब डाल देंगे कोई बर्फ़ का टुकड़ा तो ये भी तैरने लगे। यानी कि जो बर्फ़ का टुकड़ा है दोस्तों, इसका जो घनत्व है, घनत्व यानी कि डेंसिटी, ये आप लोग का कम रहता है, इसी वजह से ये तैरता है। तो बादलों में भी यही चीज़ काम करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, घनत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एंगस्ट्रम क्या मापता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रकाश तरंग दैर्ध्य। जो लाइट का दोस्तों वेवलेंथ होता है ये आप लोग का एंगस्ट्रम मापता है। और एक एंगस्ट्रम कितना होता है, ये भी आप लोग का डिस्टेंस का यानी कि दूरी का यूनिट है, तो ये आप लोग का होता है ten to the power minus ten metre, ये आप लोग का एक एंगस्ट्रम बराबर होता है। तो ये भी आप लोग का क्वेश्चन बनता है, तो ये भी आप लोग ध्यान दीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रकाश तरंग दैर्ध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, गैसों का दाब। गैसों का दाब यानी कि दोस्तों इंग्लिश में बोलेंगे प्रेशर। जो गैसों का प्रेशर होता है उसी को मेजर करने के लिए मैनोमीटर का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या नहीं बदलता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, घनत्व। घनत्व यानी कि डेंसिटी। डेंसिटी दोस्तों कभी भी नहीं बदलेगा। अगर उसको वस्तु को हम लोग कितनों मात्रा बदल दे, क्वांटिटी को चेंज कर दे, एक किलो, दो किलो, चार किलो कर दे, तो जो डेंसिटी है वो आप लोग का चेंज नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, केल्विन में मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? तो इसमें आप लोग केल्विन में पूछ रहा है, तो नॉर्मल दोस्तों डिग्री सेल्सियस में कितना होता है हम लोग का, सैंतीस डिग्री के आसपास होता है, ठीक है। और यही आप लोग का केल्विन में कितना होता है, तीन सौ दस केल्विन होता है। तो यही आप लोग का पूछ रहा था, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, तीन सौ दस केल्विन। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, सबसे अधिक भेदन क्षमता किन किरणों की होती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गामा किरण। जो गामा रेज होता है दोस्तों, इसी का पेनिट्रेटिंग पावर यानी कि भेदन क्षमता सबसे ज़्यादा होता है। और गामा रेज की खोज किसने की थी? तो ये आप लोग का रदरफोर्ड ने की थी, तो ये भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ऊर्जा। जो एनर्जी होता है दोस्तों उसी का यूनिट है इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और दोस्तों एनर्जी का एक और यूनिट होता है जूल। जूल जो है ये आप लोग का एनर्जी का यूनिट होता है और वर्क का भी यूनिट होता है जूल, तो ये भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक यानी कि बॉइलिंग पॉइंट पे क्या असर पड़ेगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बढ़ता है। जैसे जैसे दोस्तों हम लोग जो प्रेशर है उसको बढ़ाएंगे अगर कोई भी लिक्विड में, तो उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है यानी कि क्वथनांक है वो बढ़ने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, पायरोमीटर किसके मापन में उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उच्च ताप। दोस्तों जो 500, 600, 1000, 1500 जो भी अगर टेम्परेचर हम लोग को मापना रहता है तो उसमें यूज़ किया जाता है पायरोमीटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक तालाब में रखा हुआ पत्थर अपने वास्तविक ऊंचाई से ऊपर दिखाई देता है, इसका कारण क्या है? यानी कि दोस्तों बोल रहा है कि जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे एक तालाब है, उस पर पानी भरा हुआ है, तो यहाँ पे बोल रहा है दोस्तों कि एक पत्थर यहाँ पे रखा हुआ है और वो आप लोग को यहाँ पर दिखाई देगा। मान लीजिए यहाँ पे अगर कोई आदमी ऐसे देख रहा है यहाँ से, तो यहाँ से इसको ये वाला पत्थर यहाँ पे दिखाई देगा, ऊपर दिखाई देगा। तो ये किस वजह से होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, प्रकाश का अपवर्तन। जो रिफ्रैक्शन होता है दोस्तों, प्रकाश का रिफ्रैक्शन यानी कि रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट बोलते हैं इंग्लिश में, तो इसी की वजह से ये पत्थर जो है ये ऊपर दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रत्यावर्ती धारा यानी कि एसी को डीसी में कौन बदलता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, रेक्टिफायर। तो एसी को डीसी वाला तो दोस्तों सबको पता रहता है, लेकिन आप लोग ध्यान दीजिए जो इन्वर्टर होता है जो हमारे घर में यूज़ होता है, ये आप लोग का डीसी को डीसी टू एसी कन्वर्ट करता है, यानी कि डायरेक्ट करंट यानी कि दिष्ट धारा को प्रत्यावर्ती धारा में बदलता है इन्वर्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वायु में ध्वनि की चाल 332 मीटर पर सेकंड है, अगर दाब बढ़ाकर दोगुना कर दिया जाए तो ध्वनि की चाल में क्या इफेक्ट पड़ेगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 332 मीटर पर सेकंड। दोस्तों ये आप लोग का चेंज नहीं होगा, अगर हम लोग प्रेशर को कितना बढ़ा दे तो ध्वनि का जो स्पीड होता है उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 332 मीटर पर सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ध्वनि डैश से गुजर नहीं सकती है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी निर्वात। वैक्यूम से दोस्तों नहीं गुजर सकती साउंड, क्योंकि ध्वनि को किसी न किसी मीडियम की आवश्यकता होती है, तो इसीलिए आप लोग का निर्वात से नहीं गुजर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ट्रांसफार्मर किससे काम करता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए केवल प्रत्यावर्ती धारा, यानी कि केवल अल्टरनेटिंग करंट पे काम करता है ट्रांसफार्मर। और ट्रांसफार्मर का काम क्या होता है दोस्तों, वोल्टेज को, जो वोल्टेज होता है हमारे घर में, इसको अप करने का या फिर डाउन करने का, वोल्टेज को अप करने का या डाउन करने का काम किसका होता है, ये आप लोग का ट्रांसफार्मर का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, दो भिन्न भिन्न द्रव्यमान के पत्थर को एक ऊंचाई से गिराया जाता है तो, तो क्या होगा उसके बाद? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों दोनों एक साथ गिरेगा, ठीक है, दोनों एक साथ गिरेगा, क्योंकि दोस्तों दोनों अगर भिन्न भिन्न द्रव्यमान बोल रहा है यहाँ पे देखिए, अगर हम लोग को भिन्न भिन्न भार का बोलता तो क्या होता है, जिसका भार ज़्यादा होता वो पहले गिर जाता, लेकिन यहाँ पे हम लोग का द्रव्यमान बोल रहा है तो इसीलिए हम लोग का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए होगा, दोनों एक साथ गिरेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक रेलगाड़ी जैसे चलना प्रारंभ करती है तो उसमें बैठा हुआ व्यक्ति पीछे की ओर झुक जाता है, तो इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है दोस्तों गति जड़त्व। जो ट्रेन दोस्तों अगर रुकी रहेगी तो गति में आने की वजह से क्या होगा, आदमी जो है वो पीछे की तरफ झुक जाता है, ठीक है, तो यही आप लोग का गति जड़त्व के कारण होता है। और जड़त्व की खोज किसने की थी? तो ये आप लोग का गैलीलियो ने की थी। जड़त्व भी कोई चीज़ होता है, ये आप लोग किसने बताया था? ये आप लोग का गैलीलियो ने बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किसी तत्व के परमाणु संख्या क्या होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नाभिक में प्रोटॉन। जैसे दोस्तों ये आप लोग का कोई नाभिक है, कोई भी एटम का आप लोग का न्यूक्लियस है ये वाला, तो इसमें हम लोग का जो प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन होता है, पी होता है जो, ये आप लोग का क्या होता है, परमाणु का संख्या होता है। और जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, यहाँ पे आप लोग कौन कौन रहता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहता है, और इलेक्ट्रॉन जो है वो चारों तरफ इधर घूमते रहता है। तो जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है ये आप लोगों का क्या होता है, द्रव्यमान संख्या होता है, यानी कि मास नंबर होता है। और सिर्फ प्रोटॉन है तो ये आप लोग क्या है, परमाणु संख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यदि किसी प्रतिरोध की तार की लंबाई को बढ़ा दिया जाए तो उसका प्रतिरोध क्या होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए, बढ़ता है। दोस्तों जो रेजिस्टेंस होता है ये आप लोग का directly proportional to length of the wire होता है। तो जैसे जैसे हम लोग अगर रेजिस्टेंस को बढ़ाएंगे तो हम लोग का लेंथ बढ़ जाएगा, और हम लोग लेंथ को बढ़ाएंगे तो हम लोग का रेजिस्टेंस भी बढ़ जाएगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एनीमोमीटर से क्या मापा जाता है? तो मैंने दोस्तों आप लोग को पहले भी बताया था कि एनीमो वर्ड जहाँ जाएगा तो आप लोग डायरेक्ट देखिए कि ये वायु से रिलेटेड है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वायु की गति। जो एनीमोमीटर होता है ये आप लोग का वायु की गति को मापता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, मायोपिया से क्या तात्पर्य है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, निकट दृष्टि दोष। जो मायोपिया होता है दोस्तों ये आप लोग का निकट दृष्टि दोष यानी कि शॉर्ट साइटेडनेस होता है। और इसको ठीक कैसे किया जाता है?
अवतल लेंस की हेल्प से, ठीक है। अवतल लेंस को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कनकेव लेंस बोलते हैं, कनकेव लेंस। तो यही आप लोग का ठीक करता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, निकट दृष्टि दोष। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, दूरदृष्टि दोष को किस लेंस से ठीक किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उत्तल लेंस। उत्तल लेंस को इंग्लिश में क्या बोलते हैं दोस्तों? कन्वेक्स लेंस, कन्वेक्स लेंस। यही आप लोग का दूरदृष्टि दोष यानी कि हाइपरमेट्रोपिया। तो ये आप लोग का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उत्तल लेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, E equal to M C square किसने प्रतिपादन किया था? तो ये आप लोग का किया था आइंस्टीन ने। इसी को आप लोग क्या बोलते हैं? थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी यानी कि सापेक्षता का सिद्धांत बोलते हैं। और ये किसने दिया था? आइंस्टीन ने दिया था। इसमें आप लोग का जो ई है दोस्तों, ई का मतलब क्या है? एनर्जी है। एम जो है, एम का मतलब क्या है? मास है। और जो सी है दोस्तों, इस सी का मतलब क्या है? स्पीड ऑफ लाइट। जो लाइट का स्पीड कितना होता है यही आप लोग का है। तो लाइट का स्पीड कितना होता है दोस्तों? Three into ten to the power eight metre per second. तो ये सब चीज़ भी आप लोग ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, उष्मा किस प्रक्रिया में सर्वाधिक तेज गति से स्थानांतरित होती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, विकिरण। जो रेडिएशन होता है दोस्तों, उसी के द्वारा जो हीट है वो सबसे स्पीड में मूव करता है, गति करता है, और इसी प्रोसेस से जो सनलाइट है वो पृथ्वी पर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रतिध्वनि का क्या कारण है, यानी कि जो एको होता है यानी कि रेजोनेंस जो है, इसका रीजन क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ध्वनि का परावर्तन। कोई भी दोस्तों अगर हम लोग दीवार के सामने कुछ अगर बंद कमरे में भी अगर हम लोग कुछ बोलते हैं तो ध्वनि जो है वो टकरा के वापस आती है, तो इसी की वजह से हम लोग को दो तीन बार गूंजने लगता है वो आवाज़, तो उसी को क्या बोलते हैं? प्रतिध्वनि यानी कि रेजोनेंस बोलते हैं। तो इसका कारण क्या है? टकरा के आ रहा है यानी कि परावर्तन हो रहा है, तो आप लोग का ध्वनि का परावर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किसी वस्तु का भार यानी कि वेट अधिकतम कहाँ पर होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, निर्वात यानी कि वैक्यूम में। वैक्यूम में कोई भी वस्तु है उसका वेट जो है वो सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि वहाँ पे आप लोग कोई भी फोर्स जो है वो वस्तु पे एक्ट नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वेंचुरी मीटर से क्या मापते हैं? वेंचुरी मीटर एक इंस्ट्रूमेंट है, इससे क्या मापते हैं? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, जल के प्रवाह की दर। यानी कि कोई पाइप है मान लीजिए, इसमें हम लोग का वाटर फ्लो कर रहा है, तो एक सेकंड में, प्रति सेकंड में इसमें कितना वाटर जो है वो फ्लो कर रहा है, तो ये हम लोग को वेंचुरी मीटर से मापते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जल के प्रवाह की दर। तो दोस्तों यहाँ पे आपके 50 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बार बार एग्जाम में रिपीट हुए हैं, और उन्हीं क्वेश्चन को मैंने इस टेस्ट में इंक्लूड किया था। तो फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं सभी क्लासेस की वीडियोस अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और कम से कम एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करें। शेयर करने से क्या होगा दोस्तों, मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि आप लोग को वीडियो पसंद आई है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.